मैं राहुल कुमार, स्वागत है आपका VARANYAM Education के इस यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि bihar beltron का जो फॉर्म भर रहे हैं तो इसमें दो चीज़ों को ख्याल रखना जरूरी है। एक तो डॉक्यूमेंट का और दूसरा कि हम फॉर्म भरते समय हम ये नहीं सिलेक्शन अच्छे से कर पा रहे हैं कि हिंदी टाइपिंग का करें या इंग्लिश टाइपिंग का करें या फिर इन दोनों में से दोनों का करें या फिर कोई एक करें। तो हम एक एक कर करके इसमें हम पूरे आपको प्रोसेस को बताएंगे। देखिए, bihar beltron के एग्जाम में सबसे पहला जो प्रोसेस है वो है इसका रजिस्ट्रेशन करना। जैसे आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको एक नंबर मिलता है, जैसे हम लोग रजिस्ट्रेशन नंबर कहते हैं। फिर आप अगला पड़ाव जो होता है वो होता है फॉर्म का सारा डिटेल्स फिलअप करना, जैसे कि आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन या फिर कर लीजिए कि आपका क्वालिफिकेशन, इसके साथ साथ डॉक्यूमेंट, और साथ में आपका ये भी होता है कि आपका डॉक्यूमेंट में क्या क्या चीज़ रहेगा। डॉक्यूमेंट में आपका टेंथ का सर्टिफिकेट, अगर आपके पास टेंथ का सर्टिफिकेट या फिर ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट नहीं है, आप प्रोविजनल सर्टिफिकेट को इस चीज़ को नहीं मानिए। अगर वही सर्टिफिकेट जो हम जैसे टेंथ देते हैं, टेंथ का एग्जाम देते हैं, उसके तीन साल बाद आता है ना, वो लोग उस सर्टिफिकेट की हम बात कर रहे हैं। आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट भी होंगे जिनका एज तो हो गया होगा बट वो ट्वेल्थ दिए वो तीन साल नहीं हुआ होगा, ठीक है, तो उनके लिए ये ऑप्शन है कि आप प्रोविजनल डाल सकते हैं। दूसरी बात यह है कि बहुत लोग का हमारे ऐसा क्वेश्चन यह रहता है कि आ, कि जैसे हमारे पास बैचलर डिग्री है या फिर कह लीजिए कि ट्वेल्थ के समय में कुछ और भी डिग्री है, जैसे कि कह लीजिए पॉलिटेक्निक का डिग्री है, तो वो मतलब ट्वेल्थ के जगह पे पॉलिटेक्निक भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसमें हम कोई बहुत सारे पॉइंट को क्लियर करेंगे। सबसे पहला पॉइंट था कि ये प्रोविजनल नहीं डालना है, प्रोविजनल उनके लिए है जिनका मतलब तीन साल नहीं हुआ। जैसे हमारा तीन साल अगर सपोज कीजिए कि हम ट्वेल्थ के इस बार एग्जाम दिए और हमारे पास ट्वेल्थ का मतलब पिछले साल एग्जाम दिया, ट्वेल्थ पास कर गए और प्रोविजनल सर्टिफिकेट तो आ गया, लेकिन हमारे पास प्रोविजनल आने से क्या हुआ, जो फाइनल सर्टिफिकेट होता है वो तीन साल बाद आता और मेरा एज अठारह साल हो गया, ऐसा हम मान के चलते हैं, तो उस केस में प्रोविजनल डाल सकते हैं, क्योंकि जब वो फिर डीवी देखेगा तो समझ जाएगा कि हाँ भाई ये जो है ट्वेल्थ दिया था पिछले साल, एज इसका हो गया है तो इसलिए प्रोविजनल डाला है। लेकिन अगर आप छः साल पहले ट्वेल्थ पास किए हैं, पाँच साल पहले किए, दस साल पहले किए हैं और उसके बाद आप प्रोविजनल डालिएगा तो ये तो पूरा सरासरी गलत है, मतलब कहीं से भी वो सही नहीं है। तो प्रोविजनल अगर आपके पास है और मेन सर्टिफिकेट आप नहीं है तो आप अपने स्कूल में जाइए जहां से आपने टेंथ पास किया है या फिर जहां से आपने ट्वेल्थ पास किया है, वहां पर जाइए और उस सर्टिफिकेट को निकलवा लीजिए। उस सर्टिफिकेट निकल जाएगा बहुत ईजिली तरीके से, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, ठीक है। कुछ आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन आपसे पूछा जाएगा या फिर कह लीजिए कुछ डॉक्यूमेंट चाहेगा और आपका सर्टिफिकेट निकल जाएगा। तो आपको फॉर्म भरने में आपका टेंथ का सर्टिफिकेट, टेंथ का मार्कशीट ये दोनों चाहिए, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट और ट्वेल्थ का मार्कशीट ये दोनों चाहिए। और कंप्यूटर में एडीसीए का सर्टिफिकेट बहुत कंपलसरी होता है। जैसे हमारे पास भी है VARANYAM Education का अपना एक कोचिंग है, और VARANYAM Education देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर से VARANYAM Education जो है वो ministry of corporate affair government of India के द्वारा क्या है, रजिस्टर है, यानी भारत सरकार के द्वारा रजिस्टर है। जब आप कहीं किसी कोचिंग में पढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पर से एक चीज़ आप अच्छे से गौर कीजिएगा कि VARANYAM Education का एक अपना CIN नंबर है, ठीक है। CIN नंबर जो होता है ये 21 डिजिट का होता है। आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि हम जब टाइपिंग करवा रहे थे इसमें गलती हो गया था, वन एक्स्ट्रा हम लिख दिया और एक स्टूडेंट बीच में भी लिख दिया। 21 डिजिट का होता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, अच्छा एक छोड़ दिया आप इक्कीस, ठीक है। तो टोटल कितना होता है, ये इक्कीस डिजिट का होता है CIN नंबर, ठीक है। जब भी कोई ये कोई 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 भी कोचिंग जो भारत सरकार से रजिस्टर होता है जिसमें प्राइवेट लिमिटेड लिखा हुआ होता है, उसमें ये CIN नंबर होना बहुत जरूरी है। और दूसरी बात ये देखिए कि जहां आप कंप्यूटर पढ़ रहे हैं, जहां पर कंप्यूटर कोर्स किए हैं, जो आपको सर्टिफिकेट दे रहा है, तो उसमें जो CIN नंबर के बाद जैसे देखिए बिहार का है तो BR लगा हुआ, उसके बाद फिर क्या है 2022 है, यानी कि हमारा जो कोचिंग भारत सरकार जो रजिस्टर हुआ वो 2022 में रजिस्टर हुआ है, ठीक है। तो इसलिए ये चीज़ें दिया हुआ। अगर हम आ, कोई स्टूडेंट अगर हम जैसे हमसे मान लिया जाए कि वो 2019 में पढ़े थे, समझ लीजिए कि आप हमसे आए 2019 में हमसे पढ़े और आप आए हमारे पास अब जिद करने लगे कि नहीं सर हमको आप सर्टिफिकेट दीजिए, हम बोले ठीक है भाई मिल जाएगा, आपने यहाँ पर पढ़ा है और आप अपना रसीद दिखाइए और फॉर्म जो भरे हैं वो सब उसका हम निकालते हैं, फिर आपको हम दे देंगे। तो आप कहिएगा कि सर हम तो 2019 में पढ़े थे, हमको 2019 वाला दीजिए। तो हम, हम उनको ये समझाएंगे कि सर देखिए हम 2019 का सर्टिफिकेट नहीं दे सकते क्योंकि हमको भारत सरकार जो एफिलिएशन दिया वो 2022 में दिया है, उससे पहले हम नहीं दे सकते। मतलब ये हम आपको एक फॉर्मेट बता रहे हैं। देखिए सर्टिफिकेट कोई सही और गलत नहीं होता है, ये बात आप समझिए। आपका कोचिंग रजिस्टर होना चाहिए, जहां से आप पढ़ रहे हैं, जहां पे से किए हैं क्लास, वो कोचिंग आपका रजिस्टर होना चाहिए, ठीक है। वो रजिस्टर होगा तो फिर कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। जैसे आप हमारा देख रहे थे रजिस्टर, हमारे जैसा और भी लोग बहुत सारे रजिस्टर हैं, ठीक है। तो हमारे जैसे जहाँ पे रजिस्टर है वहाँ से क्लास कीजिएगा या फिर किए होंगे और वहाँ से अगर सर्टिफिकेट आपको इशू किया गया होगा तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको ADCA का सर्टिफिकेट चाहिए टाइपिंग करने। अब इसमें क्या है कि टाइपिंग का दो पोस्ट, मतलब टाइपिंग का पोस्ट इसमें डालना है। देखिए इसका नोटिफिकेशन अगर पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि इसमें हिंदी टाइपिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और दूसरी बात है कि वो नोटिफिकेशन में लिखे या ना लिखे, हमारे पास यहाँ पर तीन ऑप्शन दिया हुआ। इस ऑप्शन में तीन ऑप्शन है, जिसमें पहला ऑप्शन है इंग्लिश का, दूसरा ऑप्शन है हिंदी का, मतलब हिंदी इंग्लिश ऑप्शन है, जिसमें कि अगर कोई स्टूडेंट हिंदी टाइपिंग से डरते हैं या फिर कभी भागते हैं तो इंग्लिश सिर्फ सेलेक्ट करते हैं। लेकिन ऐसा करना बिल्कुल गलत है। जैसा कि हम आपको टाइपिंग वाला वीडियो में बताए रहे हैं कि टाइपिंग करने से डरिए मत, टाइपिंग बहुत बड़ा चीज़ नहीं है। अगर आप मेहनत करते हैं, अगर आप प्रैक्टिस करते हैं, बेशक हो सकता है कि आप जहां से भी बिलोंग करते हैं, आपका डिस्ट्रिक्ट जो भी है वहां से आपका आपके पास बहुत अच्छा व्यवस्था नहीं है, वहां पे कोई अच्छा इन्वायरमेंट नहीं है, लेकिन अगर सिस्टम है तो हमारे वीडियोस की मदद से आप जरूर सीख सकते हैं, बहुत वीडियो के माध्यम से बहुत सारा चीज़ क्लियर कर सकते हैं। तो टाइपिंग में आप हिंदी या इंग्लिश दोनों में सिलेक्शन कर सकते हैं। लेकिन मेरा पर्सनल रिकमेंड मतलब आ, मतलब कह लीजिए कि आप लोग के लिए ये रहेगा सजेशन कि आप दोनों का सिलेक्शन कीजिए, ठीक है। दोनों में करने में ज़्यादा अच्छा और ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि क्या है कि ये बिहार जो है राज्य स्तरीय जितना भी काम होता है वो हिंदी मीडियम में होता है, मतलब हिंदी में सब कागज बनता है। इस बार जो सबसे ज्यादा जो पोस्ट आपको जाएगा वो जाएगा शिक्षा विभाग में, समझ गया ना।
करीब करीब ऐसा एक अनुमानित है, हम आपको ये गारंटी नहीं दे रहे, लेकिन पाँच से सात हज़ार जो पोस्ट है डाटा एंट्री का वो सिर्फ और सिर्फ शिक्षा विभाग में, और बाकी तीन चार हज़ार और ऑलमोस्ट कर रहा है दस हज़ार के अप्रोक्स में ये वैकेंसी है, ठीक है। तो सोचिए कि कितना मज़ेदार वाला चीज़ होगा, जबकि इससे पहले जो हमको बात पता चला था वो छः छः हज़ार रुपये बात पता चला था, लेकिन ये डाटा हमारे पास जो बातचीत हुआ है हम लोगों से वो डाटा बढ़ गया है, ठीक है। तो लेकिन अब ये बात देखिए ऑफिशियली नहीं है, इस बात को हम यहाँ पर डिस्क्लेमर के तौर पर डाल देते हैं। अब ऐसा नहीं कि हाँ आप ये जोर जोर से हल्ला करने वरण्यम वाला बोले थे कि दस हज़ार है, वरण्यम वाला बोले थे दस हज़ार। देखिए वरण्यम वाला यानी कि राहुल सर हम यानी कि हम जो बोल रहे हैं ये आपको एक अनुमानित और हमारे अपने एक्सपीरियंस की मदद से बोल रहे हैं, ठीक है। हम लोग अपनी चीज़ों को सिर्फ उस जगह पर रखते हैं और ये बात को यहाँ पर शामिल करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आ, क्या होता है कि आप लोग जैसे हमारी बात को मानते हैं, हमारी बात को आ, आप एक कह लीजिए कि आप अभी beltron के तौर पे खास तौर पे समझते हैं कि नहीं सर जो बोल रहे हैं अच्छा ही बोल रहे हैं, तो देखिए ऐसे बात नहीं है। आपके लिए हम ये इसलिए हम बता रहे हैं चीज़ों को क्लू एक देते हैं कि हाँ भाई चलो ठीक है दस हज़ार नहीं होगा तो आठ हज़ार तो होगा, पाँच हज़ार तो होगा, छः हज़ार तो होगा। अरे मजाक है क्या इतना वैकेंसी? मजाक नहीं है। आप उसमें देखिए दो सौ आता है, एक सौ आता है, उसमें तो लोग मार करता है, तो ये तो हज़ार में वैकेंसी तो बड़ी बात है। दूसरी बात है कि ये आपको हम दोनों का सिलेक्शन करना कहेंगे, उसके बाद फिर एक एनसीएल लगेगा। एनसीएल अगर आप मतलब ओबीसी से हैं और उसमें आपको एनसीएल लगाना, इसमें देखिएगा आपको एक बात जान लीजिएगा, जैसे जातीय होता है, आवासीय होता है, आय होता है, ठीक है। तो आय नहीं मांगा, आवासीय आपको मांगा, मतलब जो आवासीय का मतलब रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, ठीक है, इंग्लिश में क्या कहते हैं उसको रेसिडेंशियल कहते हैं, ठीक है। और एक जातीय होता है, मतलब आप किस कास्ट से हैं, तो कास्ट वाला इसमें नहीं मांगा, कास्ट से ऊपर होता है एनसीएल, जिसको हम लोग ओबीसी या फिर ईबीसी ये कहते हैं, ठीक है। और या फिर जैसे जनरल में क्या होता है, जनरल होता है या फिर ईडब्ल्यूएस होता है, वो सर्टिफिकेट आपको इसमें मांगा। अगर आप ओबीसी या फिर कह लीजिए एनसीएल वाला अगर आप नहीं देते हैं तो फिर ये आप जनरल में काउंट करे जाएंगे, ठीक है। अब ये डॉक्यूमेंट क्यों मांगा है इसके लेकर के कहीं नोटिफिकेशन पे जिक्र नहीं किया हुआ, लेकिन इतना जरूर जिक्र किया हुआ कि हिंदी टाइपिंग पे इसका इस बार क्या होगा कि इसका वैल्यू होगा और या फिर कह लीजिए कि मेरिट बनाया जाएगा, ठीक है। तो सर्टिफिकेट के ये जो सफ़र है इस चीज़ को आप जरूर फॉलो कीजिएगा, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और इसमें हम जैसे चीज़ों को आपको यहाँ पर से क्लियर कर देते हैं कि जो भी लोग अभी फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि बहुत सारे लोग हमसे आ, मतलब कॉल पे बोले हैं कि जैसे सर कि मेरा टेंथ ट्वेल्थ के बाद जो ग्रेजुएशन जो है वो हम बीसीए किए, यानी कि बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन हम खुद किए। तो एक तरह के कह लीजिए कि आ, मतलब डीसीए और एडीसीएस तो बहुत बड़ा कोर्स है, इस बार एडीसीए तो मतलब डीसीए तो चलता भी नहीं, एडीसीए ही चलता है, ठीक है। तो क्या है कि उनका कहना है कि मतलब क्या हम बीसीए का यूज़ कर सकते हैं, तो इसमें देखिए हम साफ तौर पे मना करते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है, ऐसा होता ही नहीं है। इस बात को लेकर क्लियर रहिए। आप आप जो मतलब एडीसीए की किए है वो एक स्किल है, ठीक है, वो आपके कंप्यूटर बेसिक कंप्यूटर कोर्स है। और जो बीसीए की वो एक हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन है जिसको हम लोग ग्रेजुएशन कहते हैं, और ग्रेजुएशन के लिए आपको उसके एक एक्स्ट्रा कॉलम दिया हुआ है जिसमें कि हायर एजुकेशन या फिर कह लीजिए एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन के तौर पे आप डाल सकते हैं। लेकिन हाँ, आप वो बीसीए जो की है उसका यूज़ आप यहाँ पे नहीं कर सकते, इसका आपको गारंटी है। और देखिए अगर आपको क्लास में प्रिपरेशन bihar beltron के लेकर के प्रिपरेशन करने में किसी भी तरह का कोई दिक्कत होती है तो हमारा आप VARANYAM Education का ऐप्स है, अगर प्ले स्टोर पे जाइए, प्ले स्टोर पे जाने के बाद V A R A N Y A M Varanyam का स्पेलिंग ये होता है और एजुकेशन लिखेंगे तो आपको ये सिंबल जो VARANYAM Education का सिंबल है ये आपको सिंबल देखने को मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप उस चीज़ को आप अपने Mobile Number से रजिस्टर कर लीजिएगा और Mobile Number से रजिस्टर करने के बाद उसमें एक स्टोर नाम का ऑप्शन, स्टोर वाला ऑप्शन पे जाने के बाद चार सौ निन्यानवे रुपये के कोर्स है जिसमें कि beltron की संपूर्ण तैयारी, जिसमें कि सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का पूरा क्लियर तैयारी, टाइपिंग का तैयारी, मॉक टेस्ट, इंटर मतलब मॉक टेस्ट के अलावा फिर उसमें टेस्ट पेपर, सारा चीज़ उसमें एक ही बैच के अंदर आपको मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में किया जाएगा। हो सकता है कि आप लोग के लिए लग रहा होगा कि हम उतना अभी एफर्ट नहीं कर सकते, लेकिन आप लोग से रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर पॉसिबल है तो करके देखिए, हम आपको सभी कोचिंग से बेहतरीन तैयारी करके देंगे और बहुत बेहतरीन कंटेंट आपको देने वाले हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा।